आप सभी का इस कार्यक्रम में स्वागत है। मैं उपेंद्र अनमोल मुखर्जी नगर दिल्ली से इस कार्यक्रम में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आज का ये सेशन ज्योग्राफी के बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर आधारित है, जियोलॉजिकल हिस्ट्री ऑफ अर्थ, पृथ्वी का भूवैज्ञानिक इतिहास हम लोग पढ़ रहे हैं। पिछली क्लास में भी हम लोगों ने यही पढ़ा था, उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए हम लोग आज इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे और इससे आगे बढ़ेंगे। जैसा आप सभी लोगों को ज्ञात होगा, हम लोगों ने आज से चार दिन पहले ही, अर्थात चार क्लास अभी तक हो चुकी है, फिजिकल ज्योग्राफी की हम लोगों ने शुरुआत की है। उसी कड़ी में आज इस पांचवी क्लास में आप सभी लोगों का स्वागत है। सबसे पहले रिचुअल देखें। मेरा नाम उपेंद्र अनमोल है। मैं पिछले 16 वर्षों से दिल्ली के मुखर्जी नगर और देश के विभिन्न भागों में सिविल सेवा के विद्यार्थियों को मार्गदर्शन देने का काम करता रहा हूं। पिछले 16 वर्षों में मैंने अस्सी हजार विद्यार्थियों को ऑफलाइन क्लासेस के माध्यम से पढ़ाया है और मेरे द्वारा पढ़ाए गए हजारों विद्यार्थी केंद्र और राज्य के सिविल सेवाओं में सफल होकर के अपनी सेवाएं दे रहे हैं। मेरे द्वारा पढ़ाए गए विद्यार्थियों में से सात सौ तिरानवे विद्यार्थी UPSC में सफल होकर के ias, आईपीएस, आईआरएस, आईएफएस जैसे पदों पर अपनी सेवाएं दे रहे हैं और मेरे द्वारा पढ़ाए गए विद्यार्थियों में से लगभग ढाई हजार विद्यार्थी राज्य के सिविल सेवाओं में सफल होकर के एसडीएम और डिप्टी एसपी जैसे विभिन्न पदों पर अपनी सेवाएं दे रहे हैं। सिविल सेवा में मेरी कुल नौ किताबें चलती हैं, जिसमें से इंडियन इकोनॉमी, भारतीय अर्थव्यवस्था by Upendra Anmol, science and technology, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी बाई उपेंद्र अनमोल विद्यार्थियों के बीच में बेहद चर्चित किताब है। इसके अलावा इंडियन ज्योग्राफी और जनरल साइंस के ऊपर भी मेरी किताबें आती हैं। साथ ही साथ राज्य के सिविल सेवाओं के अंतर्गत राजस्थान की जो राज्य की सिविल सेवा है, जिसे आर ए एस के नाम से जाना जाता है, उसके लिए मेरी दो किताबें चलती हैं जो सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली किताबें हैं राजस्थान में, जनरल साइंस एंड टेक्नोलॉजी, सामान्य विज्ञान और तकनीकी, और इंडियन एंड वर्ल्ड इकोनॉमी, भारतीय और वैश्विक अर्थव्यवस्था। इसके अलावा मैं कई प्रतिष्ठित मैगजीनों का संपादक भी हूं, जैसे साइंस फोकस, इकोनॉमिक प्रोग्रेस और इनोवेशन टुडे जैसी मैगजीन। और साथ ही साथ पिछले सोलह वर्षों से दिल्ली के मुखर्जी नगर में स्पेस ias एकेडमी को मैं संचालित कर रहा हूं। मुखर्जी नगर दिल्ली में स्पेस ias एकेडमी के नेतृत्व में ना केवल मुझे ना केवल मुझे हजारों विद्यार्थियों को पढ़ाने का अवसर प्राप्त हुआ है, बल्कि हजारों विद्यार्थियों के सफलता के मार्गदर्शन का अवसर भी मुझे प्राप्त हुआ है। जो लोग Unacademy के प्लस कोर्सेज से नहीं जुड़े हैं, अगर आप Unacademy के प्लस कोर्स से जुड़ेंगे तो आपको क्या सुविधा मिलेगी? लाइव क्लासेस मिलेगा, टेस्ट सीरीज मिलेगा, डाउट क्लियरिंग सेशन मिलेगा।
Unacademy से बहुत सारे एजुकेटर जुड़े हुए हैं, जिसके नाते अगर आप प्लस कोर्स में Subscription लेते हैं तो एक साथ बहुत सारे एजुकेटर से पढ़ने का अवसर आपको मिलता है। एजुकेटर परीक्षा की पूरी तैयारी करवाते हैं, कहीं भी रह करके असीमित लाइव क्लासेस ले सकते हैं। वीकली प्रश्नोत्तरी होती है उससे जुड़ सकते हैं, डाउट क्लियरिंग सेशन से जुड़ करके डाउट क्लियर कर सकते हैं, पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, टेस्ट सीरीज और बहुत तरीके से मार्गदर्शन की सुविधा उपलब्ध है। Unacademy की सुविधाओं को लेने के लिए Unacademy के ऐप को डाउनलोड करना होगा और जब आप इसे डाउनलोड करेंगे तो देखेंगे एक महीने, तीन महीने, छह महीने, बारह महीने और चौबीस महीने के Subscription अर्थात एडमिशन की सुविधा उपलब्ध है। जब आप Unacademy पर एडमिशन लें तो हमेशा ध्यान रखें UPLIVE कोड का, ये मेरा रेफरल कोड है। जैसे ही इस कोड का प्रयोग करेंगे सीधे आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। तो उपेंद्र लाइव अर्थात UPLIVE कोड को हमेशा ध्यान रखें। अब आते हैं आज का सेशन। आज का सेशन बेहद महत्वपूर्ण है और हम लोग इसी पे फोकस करते हैं क्योंकि समय बहुत कम है। Geological, geological time scale of earth, पृथ्वी का भूगर्भिक इतिहास, पृथ्वी का भूगर्भिक अर्थात पृथ्वी का किस तरीके से विकास हुआ, पृथ्वी किस तरीके से बनी है, उन सारी प्रक्रियाओं को इस क्लास के माध्यम से हम लोग देखेंगे, समझेंगे। सबसे पहले तो आप सभी लोगों का इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत अभिनंदन है। कपिल बघेल जी, नवप्रीत राणा जी, आनंद मोहन जी, एमजीएस सोल्यूशन जी, केशव लक्सर जी, विजय महतो जी, शिल्पा चौहान जी, राहुल जादौन जी और अरुण कुमार जी, सोनू भट्ट जी, नेहा भगत जी, सबको मेरा बहुत बहुत प्रणाम, सबको बहुत बहुत नमस्कार और वेरी वेरी गुड आफ्टरनून। आप सभी लोगों का इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत अभिनंदन है। आप सब लोग मेरे प्रिय विद्यार्थी हैं और चलिए इस कार्यक्रम की शुरुआत किया जाए। आप सभी लोग लगातार जानते हैं, कार्यक्रम से जुड़े हुए हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद के पात्र हैं। सोनू भट्ट जी, आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत शुक्रिया। इसी तरीके से आप सभी लोग जुड़े रहें। देखिए, जैसे कपिल बघेल जी ने पूछा कि क्या ये क्लास प्रीलिम्स की है या मेंस की, ये दोनों की क्लास है। प्रीलिम्स और मेंस दोनों के क्वेश्चन आप पूरी तरीके से कर ले जाएँगे इस सेशन के माध्यम से। और खाली ज्योग्राफी ही नहीं, बहुत सारे पार्ट को लिंक करने की क्षमता इस इस सेशन के माध्यम से आपके अंदर विकसित होगी। आप जनरल साइंस पे भी एक अच्छी पकड़ ले रखेंगे, साथ ही साथ इन्वायरमेंट इकोलॉजी पे भी एक अच्छी पकड़ रखेंगे, साथ ही साथ पूरे ज्योग्राफी, चूंकि फिजिकल ज्योग्राफी पढ़ने के क्रम में पूरी दुनिया को पढ़ेंगे तो आप इंटरनेशनल रिलेशंस के संदर्भ में भी आपकी समझ पूरी तरीके से विकसित होगी। अर्थात एक टॉपिक से जुड़ करके आप बहुत सारे टॉपिक से कैसे जुड़ा जाए, कैसे कनेक्ट हुआ जाए, कैसे इंटरकनेक्ट हुआ जाए, उन सारे पहलुओं को इसके माध्यम से समझ, समझना आपके लिए आसान हो जाएगा। और साथ ही साथ इंडियन इकोनॉमी में भी आपकी बहुत मजबूत पकड़ होगी, क्योंकि जब आप पर्वत, पठार, मैदान, झील, झरना सारा जान जाते हैं तो रिसोर्सेज के बारे में आपके पास जानते समझ विकसित होती है। नेचुरल रिसोर्स, चाहे वो लैंड रिसोर्स हो, चाहे मैरीन रिसोर्स हो, चाहे एनर्जी रिसोर्स हो, सब पे आपकी एक अनुकूल पकड़ होने लगती है। अगर आप ओशनोग्राफी पढ़ेंगे तो आप मैरीन रिसोर्सेस को पढ़ेंगे, आप मछलियों के बारे में पढ़ेंगे, आप शैवाल के बारे में पढ़ेंगे, आप प्रवाल के बारे में पढ़ेंगे, आप ओशन डिपॉजिट्स के बारे में पढ़ेंगे, तो आपको ज्योग्राफी में मैरीन रिसोर्स तैयार हो जाएगा, इकोनॉमी में मैरीन रिसोर्स पर एक अच्छी पकड़ बन जाएगी। इसी तरीके से जब आप वन पढ़ेंगे, वनस्पतियां पढ़ेंगे, फसलें पढ़ेंगे, कृषि पढ़ेंगे, तो आपको एग्रीकल्चर इकोनॉमी आपकी बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगी और उससे रिलेटेड बहुत सारे पहलुओं को समझना आपके लिए आसान हो जाएगा, जानना आसान हो जाएगा। और जब आप प्राइमरी सेक्टर अर्थात एग्रीकल्चर सेक्टर की समझ बनने लगती है तो आपकी सेकेंडरी, टर्सरी, क्वाटरनरी और क्वानरी सेक्टर, द्वितीयक क्षेत्र, तृतीयक क्षेत्र, चतुर्थक क्षेत्र और पंचक क्षेत्र पर भी गंभीर पकड़ हो जाती है। इसलिए बहुत सारी चीजों को जानते हैं, ये करता रहेगा। मैं निश्चित रूप से मेंस का क्वेश्चन जहां जहां रहेगा मैं जोड़ता जाऊंगा, कहीं भी आपको कुछ कहने की जरूरत नहीं होगी। आप सभी लोग खाली मन लगा करके बहुत अच्छे से पढ़ते जाइए। जिनकी क्लासेस छूट गई हैं वो पिछले चार वीडियो को देख करके एक बार नोट्स बना लें। हाँ, मेरा एक निवेदन आप सभी लोगों से हमेशा यह रहेगा और मैं चाहूंगा कि आप ऐसा जरूर करें, आप पेन और कॉपी लेकर बैठे और जैसे जैसे मैं यहां लिखा लिखा रहा हूं, पढ़ा रहा हूं, सब नोट्स बनाएं। आप केवल सुने नहीं। आप इस क्लास का फायदा तभी ज्यादा उठा पाएंगे जब नोट्स बना पाएंगे। मैंने हमेशा कहा है कि जैसे एक वैज्ञानिक बनने के लिए रिसर्च पेपर की जरूरत होती है, वैसे ias बनने के लिए, सिविल सेवाओं में बेहतर रैंक लाने के लिए, या यूं कहें बेहतर विद्यार्थी बनने के लिए नोट्स की जरूरत होती है। जब तक आप नोट्स बनाने की कला से जानते युक्त नहीं होंगे तब तक बहुत बड़ा ऐतिहासिक सफलता की तरफ आप नहीं बढ़ सकते और बहुत कम समय में बहुत अच्छी सफलता नहीं प्राप्त कर सकते। इसलिए मेरी ये बात जरूर आप मानेंगे और इसको मानने से आपको निश्चित रूप से बहुत फायदा होगा। तो चलिए इस कार्यक्रम की शुरुआत किया जाए। जैसा कि आप सभी लोगों को ज्ञात होगा, हमने ये आपको दिखाया था। आप सोच रहे होंगे कि बार-बार हर क्लास में एक ही चीज दिखा रहे हैं, इसलिए क्योंकि जानते हैं जियोलॉजिकल टाइम स्केल, पृथ्वी का विकास कैसे हुआ और उस क्रम में बाकी सारी चीजें कैसे विकसित हुई, उनको बताना है और आज की क्लास में ये कंप्लीट हो जाएगा। तो जरा ध्यान दें, देखिए ये सूर्य बना, ये सूर्य बना, सूर्य को तो पूरा बनाया नहीं जाता क्योंकि सूर्य बहुत बड़ा है, अगर सूर्य को बना देंगे तो पृथ्वी बना ना सकेंगे। और ये देखिए पृथ्वी बनी, ये अर्थ बना, ठीक है, अर्थ बना। और इस पृथ्वी पर फिर जानते हैं पृथ्वी ठंडी हो रही है, उस क्रम में हम लोग सारी चीज को यहां पे जान रहे हैं। देखिए ये सूर्य पांच अरब वर्ष पहले, पांच अरब वर्ष पहले, ये हर क्लास की शुरुआत यहीं से कर रहे हैं ताकि आप जो बच्चे नए जुड़े हैं उनको कहीं दिक्कत ना हो। मेरा काम है जानते हैं सभी विद्यार्थियों को ये के अध्ययन से, पोटेशियम 40 के अध्ययन से, एक आइसोटोप्स है, इसी के अध्ययन से ये पता किया गया कि इसकी एज इतनी है। और पृथ्वी की एज 4.6 अरब वर्ष है, ये जानते हैं यूरेनियम 235 के अध्ययन से। ये आइसोटोप्स हैं, ये सब भी आगे आपको पढ़ा देंगे। और आगे इकोनॉमी और साइंस एंड टेक्नोलॉजी, ये सब जनरल साइंस तो हम लोग लेंगे ही, तो उससे आप और मजबूत हो जाएंगे। अब इसी पृथ्वी पर देखिए, ये पृथ्वी है, इसी पृथ्वी पर पहले जीव आया, पहला जीव जो आया, पहला जो जीव आया वो मैंने कल आपको लिखवाया था, 3.8 अरब वर्ष पहले आर्कियन एरा, आर्कियन इयॉन में आया, अरब वर्ष पहले बना। आप कहेंगे कैसे पता चला भैया, ये कार्बन 14 के अध्ययन से। और इसी क्रम में जानते हैं हम लोग पढ़ते जा रहे हैं और ये होलोसीन तक आ गए हैं। और इस पूरे जियोलॉजिकल टाइम स्केल, स्केल को एक बार दोबारा देखेंगे। देखिए ये होलोसीन तक, होलोसीन, होलोसीन युग तक आ गए यहाँ पे। और होलोसीन युग में देखिए 2021 चल रहा है और आज 26 जनवरी का बहुत जानते पावन पर्व है। 26 जनवरी के इस पावन पर्व पर बहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर आप सभी लोगों को मेरी तरफ से बहुत हार्दिक शुभकामनाएं, आप सभी लोगों को हार्दिक बधाई। और इस पवित्र और पावन अवसर पर जानते हैं हम लोगों का जो मन है वो खुशियों से भरा होता है, क्योंकि ये वही दिन है जब हम लोग अंग्रेजी व्यवस्था से आज़ाद हुए थे। 15 अगस्त 1947 को हम लोग अंग्रेजों से आज़ाद हुए थे, लेकिन 26 जनवरी 1950 को हम लोग अंग्रेजी व्यवस्था से आज़ाद हुए थे। अपनी व्यवस्था आई थी, अपना संविधान आया था, अपना कानून आया और अपने तरीके से हम लोगों ने जीने और जानते रहने और शासन करने के ढंग को अपनाया। इस नाते हम लोगों के लिए ये दिन बहुत गौरव का दिन माना जाता है। इससे पहले अंग्रेजों की व्यवस्था के अनुसार जीवन जीना पड़ता था। यद्यप 15 अगस्त 1947 को हम लोग आजाद हो गए थे, लेकिन सिर्फ अंग्रेजों से आजाद हुए थे, व्यवस्था उन्हीं की चल रही थी। तो चलिए इस चीज को और आगे बढ़ाएंगे और सब चीज को समझते हुए चलेंगे। तो देखिए यहां तक हम लोगों ने एक इस क्रम को देखना है, समझना है। तो पहले एक बार तो मैं ब्रीफ कर देता हूं, क्योंकि भारत के चट्टानों का भी हम लोग यही डिस्कशन करेंगे। और इसके बाद जो टॉपिक, इसके बाद जो अगला टॉपिक, जैसे ये फिनिश होगा तो मैं अगला टॉपिक कौन लेने वाला हूं, इंटीरियर स्ट्रक्चर ऑफ, अगला टॉपिक लेने वाला हूं रॉक्स, चट्टान, फिर लेने वाला हूं इंटीरियर स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ। बहुत मजा आएगा आपको, पढ़ते जाएं। इंटीरियर स्ट्रक्चर, देखिए ये अगले दो टॉपिक मैं बता रहा हूं, इंटीरियर स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ। अभी ये टॉपिक फिनिश हो जाएगा तो फिर हम लोग आ जाएंगे रॉक्स चैप्टर पर, और ये फिनिश हो जाएगा तो आ जाएंगे पृथ्वी की आंतरिक संरचना, क्योंकि जब पृथ्वी की आंतरिक संरचना तो तभी जान पाएंगे जब चट्टानों के बारे में ज्ञान हो। पृथ्वी की आंतरिक संरचना पर आएंगे, और जब ये कंप्लीट होगा तो फिर इससे आगे बढ़ेंगे कि कैसे पृथ्वी का ऊपरी भाग बना, लैंड फॉर्म। अब यहां के बाद आपको लैंड फॉर्म समझना आ जाएगा कि कैसे पर्वत, पठार, मैदान, इसके बाद यहां पर आएंगे। अब पर्वत निर्माणकारी बल, महाद्वीप निर्माणकारी बल, और उसमें भी जानते हैं इंट्रूसिव, एक्सट्रूसिव, बहुत सारे पहलुओं को इसकी के माध्यम से देखेंगे। तो अभी ये चैप्टर कंप्लीट हो जाए तो फिर इसके बाद इस चैप्टर पर आएंगे। लेकिन आज का चैप्टर जो है बेहद इंपॉर्टेंट इसलिए भी है कि बहुत सारे किताबों में इसको बहुत अच्छे से क्लियर नहीं किया गया है। कई विद्यार्थी अपने मन में बैठा नहीं पाते, अपनी समझ को उसके अनुसार बहुत अच्छे से विकसित नहीं कर पाते, और जिसके नाते ट्रबल करते हैं, जिसके नाते ट्रबल करते हैं, अर्थात उतने मन से, उतने अच्छे ढंग से जानते, अपनी पढ़ाई को जारी नहीं रख पाते। देखिए, पढ़ाई तब अच्छी मानी जाएगी जब सहजता के साथ चीजें आपको समझ आए। बहुत परेशान होकर के, बहुत याद करके, बहुत परेशान होकर के काम करना पड़े तो उसको जानते हैं आ, समझना नहीं कहा जाता, वो अच्छी पढ़ाई नहीं कही जा सकती। अच्छी पढ़ाई उसे कहा जाता है जिसमें थोड़ा सा ही समझने के बाद चीजें समझ में आने लगे, मन में बैठने लगे और विचार पनपने लगे, क्योंकि अंततः तो मेंस लिखना है और मेंस में अगर अच्छे नंबर नहीं आएंगे तो हमारी अच्छी रैंक नहीं आ पाएगी, और अच्छी रैंक जब तक नहीं आएगी तो हमारी सफलता अधूरी रह जाएगी, और अधूरी सफलता के लिए प्रयास नहीं करना है मेरे भाई। सफलता जानते पूर्ण होनी चाहिए, सफलता व्यापक होनी चाहिए और सफलता ऐतिहासिक होनी चाहिए। ऐसी सफलता होनी चाहिए जिससे सब लोग आपको रोल मॉडल बना करके अपने जीवन को आगे बढ़ा सके। आप स्वयं ना सफल हो, स्वयं सफल हो और कई लोगों के लिए मॉडल बने, कई लोगों के, कई लोग आपको देख करके अपने स्वप्न धारण करें, अपने जीवन को आगे बढ़ाने के लिए अवसर प्राप्त करें। ऐसा जीवन आपको जानते हैं जीना है, ऐसे जीवन के लिए प्रयास करना है। अब देखिए, ये मैंने आपको कल बताया था कि जब ये बंटवारा होता है क्रम, तो इवान, एरा, पीरियड, इपॉक, तो इसमें हम लोगों ने कल बात किया था। देखिए इयॉन, एरा, ये टाइम पीरियड है, अलग-अलग नामों से जाना जाता है, और इपॉक। अब इसमें हम लोगों ने बात किया था, देखिए ये कि चार प्रकार के ये इवॉन है, हेडियन, ये हेडियन इयॉन है। ये पृथ्वी जब बनी उसी के बाद ये शुरू हुआ। देखिए दोबारा एक बार लिख देते हैं, हेडियन इयॉन, आपका एक मिनट रिवीजन भी हो जाएगा। 4.6 अरब वर्ष से लेकर के 4.6 अरब वर्ष से लेकर ये है 3.8 अरब वर्ष तक। एक बार लिख देते हैं, वैसे तो आप जानते हैं। दूसरा जानते हैं आर्कियन इयॉन है, आर्कियन इयॉन है। इसी दौर में पृथ्वी ठंडी हुई थी, इसमें तो आग के गोले की तरह थी पृथ्वी। इसमें पृथ्वी, भाई पृथ्वी सूर्य से बनी है तो शुरू में सूर्य जैसे ही थी, लेकिन यहां पर देखिए पहला जीव आ रहा है इसी दौर में, पृथ्वी ठंडा हो रही है और इसी में आर्कियन क्रम की चट्टानें, हमारे देश में प्रायद्वीपीय भाग इससे बना हुआ है, ग्रेनाइट और नीस की चट्टान इसी दौर में आई है। अभी उन सब चीजों को बहुत अच्छे से क्लियर करते हैं ताकि आपके मन में हमेशा हमेशा के लिए वो सारी चीजें बैठ जाएं। आज के क्लास को बहुत अच्छे से जानते, ध्यान से आप सुनेंगे क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है आज की क्लास। बहुत सारी चीजें, जैसे मैं बात करूंगा आज आर्कियन क्रम की चट्टानी, धारवाड़ क्रम की चट्टानी, कडप्पा क्रम की चट्टानी, बिंधन क्रम की चट्टानी, आ, इसके अलावा गोंडवाना क्रम की चट्टानी, जुरासिक क्रम की चट्टानी, दक्कन क्रम की चट्टाने और टर्सरी चट्टाने और क्वाटरनरी चट्टाने। बहुत सारे लोग इनको जानते हैं, याद नहीं कर पाते, समझ नहीं पाते, लेकिन आज की क्लास के माध्यम से आप हमेशा हमेशा के लिए इन सभी चीजों को जान जाएंगे और बहुत ही अच्छे ढंग से जानते हैं, आप इसकी स-, आप पर, आप इसकी समझ बना लेंगे। बात समझ रहे हैं? बहुत अच्छे से समझ जाएंगे। देखिए तीसरा जो है प्रोटरोजोइक, प्रोटरोजोइक इयॉन, प्रोटरोजोइक इयॉन, ये 2.5 अरब वर्ष से लेकर के ये 54 करोड़ तक है, 54 करोड़ वर्ष तक, 54 करोड़ वर्ष तक। इसी में धारवाड़ क्रम की चट्टानें आई और धारवाड़ क्रम की चट्टानों को धातुओं की चट्टान कहा जाता है, रॉक्स ऑफ मेटल। कई बार ias के एग्जाम में कम से कम 6 से 7 बार सवाल पूछा गया है कि धारवाड़ की चट्टान का मतलब धातु की चट्टान, मेटल रॉक्स। जैसे जितने भी मेटल इंपॉर्टेंट हैं, बेस मेटल, जितने भी बुलियंस हैं, बुलियन मेटल किसको कहा जाता है? सोना, चांदी, प्लेटिनम। और जितने भी बेस मेटल हैं जो अर्थव्यवस्था के लिए इंपॉर्टेंट है, जैसे आयरन है, जैसे लेड है, जैसे जिंक है, जैसे कैडमियम है, जैसे निकिल है, जैसे मैग्नीशियम है, कॉपर है, एल्युमिनियम है, ये सब जानते हैं इसी दौर में मुख्य रूप से पाए जाते हैं। धारवाड़ जो ये प्रोटेरोजोइक इयॉन है इसके अंतर्गत, बात समझ रहे हैं। अच्छा, इस ती-, तीसरे के बाद जो चौथा है वो फेनरोजोइक है। चौथा जो फेनरोजोइक इयॉन है, फेनरोजोइक इयॉन, और ये समय भैया चल रहा है चौवन करोड़, ये साठ करोड़ से भी बहुत लोग मानते हैं, लेकिन मैं डिवीजन लिख रहा हूं चौवन करोड़ से लेकर अभी तक, अभी तक। अब इसमें देखिए, इसमें इतने एरा हैं, इसमें इतने एरा हैं, पैलियोजोइक, पैलियोजोइक एरा, ये पूरा जीवी कल्प है, पूरा जीवी कल्प है। ये देखेंगे, ये जानते हैं करीब चौवन करोड़ से लेकर के बाईस दशमलव पांच करोड़ तक इसका फैलाव है, इतने वर्ष तक। इसके बाद आप देखेंगे मेसोजोइक, मेसोजोइक एरा, मध्यजीवी कल्प है, मध्यजीवी कल्प है। और ये शुरू हुआ है भैया 22.5 करोड़ से लेकर के सात करोड़ वर्ष तक, पहले तक, पहले तक इस दौर में। इसके बाद आप देखेंगे ये शुरू होता है सेनोजोइक, सेनोजोइक एरा, सोने, सेनोजोइक कल्प है, ये शुरू होता है सात करोड़ से लेकर के एक करोड़ तक। और इसके बाद नियोजोइक है, ये सोनोजोइक का मतलब नवजीवी, नवजीवी कल्प है। और ये नियोजोइक एरा नूतन जीवी कल्प है, नूतन जीवी कल्प है। और ये एक करोड़ से लेकर के अभी तक है, अभी तक है। ये एक करोड़ तक नहीं बल्कि ये एक लाख तक है, एक लाख तक, और ये एक लाख से लेकर के अभी तक है। तो ये नियोजोइक। तो देखिए ये मैंने पूरा एक बार डिवीजन दिखा दिया। अब शुरुआत से मैं चल रहा हूं ताकि बहुत अच्छे से इन सारी चीजों को आप समझ जाएं। अब देखिए भारत नहीं, प्रीलिम्स मेंस के लिए अलग-अलग जरूरत नहीं है, सारा सारा बनाएंगे, बहुत सारा जानते हैं। मैप की तो झड़ी लग जाएगी, आप इसको पढ़ते जाएं समझते जाएं, आप देखेंगे बहुत अच्छे से और बहुत शानदार तरीके से आप समझेंगे। अब देखिए ये जो है आपने देख लिया। अब हमारा आज का फोकस है जो भारत की चट्टाने हैं उनको समझाना। तो एक बार मैं भारत की चट्टानों को लिख दूं, इंडियन रॉक्स, ताकि आप उनके क्रम को समझ जाएं, उनके काल क्रम को। इंडियन रॉक्स, भारतीय चट्टानें जो पूछी जाती है एग्जाम में, ये बहुत पूछी जाती है और बहुत सारे बच्चे इसको गलत कर देते, ठीक से नहीं जान पाते। जैसे आर्कियन चट्टान, अभी बात करते पहले नाम लिख देते, आर्कियन चट्टान, धारवाड़ चट्टान, इनका कालक्रम नहीं जान पाते कि कब कौन आई। इसके बाद कडप्पा चट्टान, नाम बड़ा खूबसूरत है सब, कडप्पा, धारवाड़, आपको बोलने में भी बड़ा अच्छा लगेगा। बिंधन, बिंधन चट्टान, गोंडवाना चट्टान, जुरासिक चट्टान, जुरासिक कई एग्जामों में, जैसे आर ए एस का एग्जाम उसके मेंस में भी जानते हैं सब है, रॉक्स एंड मिनरल्स। तो ये दक्कन चट्टान, इसके बाद टर्सरी चट्टान, एट नंबर टर्सरी चट्टान और क्वाटरनरी चट्टान, क्वाटरनरी चट्टान। देखिए इतनी प्रकार की चट्टानें हैं इंडियन रॉक्स। अब इनकी भी आपको बहुत गहरी समझ होनी चाहिए, क्योंकि इसके बाद जब रॉक्स चैप्टर पढ़ाएंगे तो आप इंजॉय करेंगे, क्योंकि इन सबको जब समझ रहे होंगे तो निश्चित रूप से इंजॉय करेंगे और बहुत अच्छे से जानते सारी चीजों को जानेंगे। ठीक है, यहां तक तो आप सबको समझ आ रहा है ना कि मैं क्या जो है, मैं क्या बता रहा हूं आपको, सबको समझ में आ रहा है? Everyone getting my point? अब देखिए मैं बात शुरू करता हूं। आप सभी लोग जानते होंगे father of geology, father of modern geology, जिन्हें आधुनिक भूविज्ञान का पिता कहा जाता है। आप सभी को पता होगा कि जेम्स हटन को फादर ऑफ मॉडर्न जियोलॉजी कहा जाता है, आधुनिक जी, आधुनिक भूविज्ञान का पिता कहा था, कहा जाता है। और जेम्स हटन ने क्या कहा था? जेम्स हटन ने कहा था चट्टाने पृथ्वी रूपी इतिहास के पन्ने हैं। चट्टानों को समझ करके पृथ्वी रूपी इतिहास को जाना जा सकता है। Rocks are the pages of the history of earth, rocks are the pages of the history of earth book. बात समझ रहे हैं? रॉक्स जो है ये चट्टाने पृथ्वी रूपी इतिहास के पन्ने हैं। चट्टानों को पढ़ करके पृथ्वी रूपी इतिहास को जाना जा सकता है। Rocks are the pages of the book of earth history, ये जेम्स हटन ने कहा था। देखिए जेम्स हटन, और उन्होंने कहा था वर्तमान भूत की कुंजी है जेम्स हट्टन। ये father of modern geology, father of modern geology, आधुनिक भूविज्ञान के जनक, भूविज्ञान के जनक। इन्होंने जानते हलचल मचा दी पूरे चट्टानों के अध्ययन और पृथ्वी के इतिहास के अध्ययन। भाई इन्होंने कहा कि अगर पृथ्वी के इतिहास का अध्ययन करना है, अगर पृथ्वी के इतिहास का अध्ययन करना है तो चट्टानों का अध्ययन करना होगा। Rocks are the pages of the book of earth history. Rocks are the, rocks are the pages of the book of earth history. Rocks are the pages of the book, pages of the book of earth history. चट्टाने पृथ्वी रूपी इतिहास के पन्ने हैं। चट्टाने पृथ्वी रूपी इतिहास के पन्ने हैं। अगर चट्टानों को समझना जान गए तो पृथ्वी के इतिहास को समझना जान जाएँगे। अर्थात अगर चट्टानों की समझ हो जाती है तो पृथ्वी रूपी इतिहास को समझना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। हाँ, मेरा ऑप्शनल मैथ और ज्योग्राफी ही था। वैसे तो आप सभी लोग जान रहे होंगे कि मैं इकोनॉमी और साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए पूरे भारत में जाना जाता हूँ, लेकिन मेरा ऑप्शनल जो है मैथ और ज्योग्राफी था। इस नाते ज्योग्राफी और मैथ इन सब पे उतनी ही गंभीर पकड़ है। और वैसे भी जानते जो upsc की तैयारी करता है वो सब कुछ जानता है। तो देखिए, जेम्स हटन ने कहा था चट्टाने पृथ्वी रूपी इतिहास के पन्ने हैं। चट्टाने पृथ्वी रूपी इतिहास के पन्ने हैं। Rocks are the pages of the book of earth history. चट्टाने पृथ्वी रूपी इतिहास के पन्ने, अर्थात चट्टानों को जान करके पृथ्वी रूपी इतिहास को समझा जाना जा सकता है। ध्यान से सुने, अर्थात चट्टानों का अध्ययन करके, चट्टानों का अध्ययन करके पृथ्वी रूपी इतिहास को जाना जा सकता है, जाना जा सकता है।
और बड़ा बहुत मजा आएगा आपको चट्टान पढ़ने में। क्यों? क्योंकि देखिए मैं पांच सालों तक जो है आईआईटीज के लिए भी पढ़ा चुका हूं और फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ पर मेरी बहुत स्ट्रांग पकड़ है, जिसके नाते यहां पर मैं तात्विक विश्लेषण कर सकता हूं, हर चीज का तात्विक विश्लेषण कर सकता हूं और हर चीज को जानते बहुत बेहतर ढंग से बता सकता हूं। देखिए चट्टान को समझना आ जाएगा तो पृथ्वी रूपी इतिहास को जानना आ जाएगा। भाई ज्योग्राफी एक तरीके से मैथमेटिक्स का सब्जेक्ट है, देखा जाए तो साइंस का सब्जेक्ट। जैसे देखिए अगर रॉक्स को समझना जान गए, एक एग्जांपल दे रहे हैं, जैसे रॉक्स है ये, आप सभी लोग जानते हैं रॉक्स किससे बनी हुई है? रॉक्स मिनरल से बनी होती है, चट्टानें खनिज से बनी होती हैं, और खनिज जानते किससे बने होते हैं? कंपाउंड से बने होते हैं, खनिज यौगिक से बने होते हैं और यौगिक तत्वों से बने होते हैं, यौगिक तत्वों से बने होते हैं। देखिए चाहे वो आग्नेय चट्टान हो, चाहे आग्नेय चट्टान हो, चाहे अवसादी चट्टान हो, अवसादी चट्टान हो या रूपांतरित चट्टान हो, चाहे कोई चट्टान हो, सारी चट्टानें आप जानते हैं मिनरल से बनी हुई हैं, मिनरल कंपाउंड से बने हुए हैं, कंपाउंड यौगिक से, कंपाउंड जानते हैं तत्वों से बने हुए हैं, और तत्व आप सभी लोग जानते हैं एटम से बने हैं, परमाणु से बने हैं, और परमाणु जानते हैं इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन से बने हैं, और इलेक्ट्रॉन बना हुआ है लेप्टॉन से, और प्रोटॉन न्यूट्रॉन बना है क्वार्क से, और लेप्टॉन और क्वार्क ये दोनों बना है बैरियन से, और बैरियन बना है फोटॉन से, और फोटॉन बना है हिग्स बोसान से। अगर आप तात्विक विश्लेषण करेंगे, देखिए यहां तक आ गए आप, तो हिग्स बोसान गॉड पार्टिकल है, हिग्स बोसान गॉड पार्टिकल्स है। तो बहुत अच्छे से जानते हैं। देखिए जब आपकी समझ साइंस में बहुत अच्छी होती है, इकोनॉमी में बहुत अच्छी होती है, तो आप और इसको गहराई दे सकते हैं, बहुत अच्छे से जान सकते हैं। निश्चित रूप से, निश्चित रूप से। देखिए ये हिग्स बोसान, ये फोटॉन, ये एनर, ये एनर्जी पार्टिकल है, ये भी एनर्जी पार्टिकल है, ये मास पार्टिकल है, ये भी मास पार्टिकल है, ये भी मास पार्टिकल। अब ये देखिए एटम, और यहां तो आप रॉक्स को आप साधारण मत समझिए, रॉक्स को समझेंगे तो पूरी तरीके से सारी पोल खुल जाएगी, सारी बात मालूम हो जाएगी। तो जेम्स हटन ने बहुत अच्छे से कहा, जेम्स हटन ने कहा चट्टाने पृथ्वी रूपी इतिहास के पन्ने हैं, चट्टानों को पढ़ करके पृथ्वी रूपी इतिहास को जाना और समझा जा सकता है। चट्टानों को जान करके पृथ्वी रूपी इतिहास को जाना जा सकता, कुछ भी समझा जा सकता है। और इन्होंने कहा अगर आप चट्टान का अध्ययन करते हैं, जेम्स हटन ने कहा अगर आप चट्टान का अध्ययन करते हैं, जरा ध्यान दें, अगर आप चट्टान का अध्ययन करते हैं, वर्तमान के चट्टान का अध्ययन करते हैं, अगर वर्तमान के चट्टान का अध्ययन करते हैं, वर्तमान के चट्टान का अध्ययन करते हैं तो भूत के बारे में पूरी जानकारी आपको हो जाएगी, भूत के बारे में आपको पूरी जानकारी हो जाएगी। इसलिए इन्होंने कहा present is the key, present is the key to the past, to the past, present is the key to the past. वर्तमान भूत की कुंजी है, वर्तमान भूत की कुंजी है, वर्तमान भूत की कुंजी है। Present is the key to the past. अगर वर्तमान का अध्ययन करेंगे तो भूत तक अपने आप पहुंच जाएंगे, भूत तक आपकी अपने आप पहुंच हो जाएगी। Present is the key to the past, वर्तमान भूत की कुंजी है। बात समझ रहे हैं? वर्तमान भूत की कुंजी है, बहुत आसानी से समझ जाएंगे। अब देखिए एक बार मैं ब्रीफ कर देता हूं और फिर भारत के चट्टानों के बारे में स्टडी कर लेते हैं हम लोग। भारत के चट्टानों के बारे में गहराई से चीजों को जान लेते हैं। अब जरा ध्यान दें, देखिए ये सूर्य से, ये सूर्य बना, बना देते हैं। देखिए ये सूर्य है, सन, ये सूर्य है, पांच अरब वर्ष पहले बना था, पांच अरब वर्ष पहले। अब देखिए इसी से पृथ्वी बनी, ये अर्थ बनी, पृथ्वी बनी, ये पृथ्वी बनी, ये 4.6 अरब वर्ष पहले, अरब वर्ष पहले। अब देखिए इस, जब ये पृथ्वी बनी तो ये गैसीय अवस्था में थी, बस खाली एक एक मिनट सुनते जाइए। ये गैसीय अवस्था में थी, गैसियस स्टेट में थी, गैसीय अवस्था में थी, ये गैसीय अवस्था में थी। और इस गैसीय अवस्था में देखिए ये कब तक बनी रही, ये गैसीय अवस्था में 4.6 अरब वर्ष से लेकर के, अरब वर्ष से लेकर के ये 3.8 अरब वर्ष तक, अरब वर्ष तक ये गैसीय अवस्था में ही रही। इसी समय को कहा जाता है भैया, क्या बोला जाता है आप बताएंगे? हेडियन इयॉन, इसी को कहा जाता है हेडियन इयॉन, इसी को कहा जाता है हेडियन इयॉन। इस दौर में ये गैसीय अवस्था में ही बनी रही, इसीलिए कहा जाता है हेडियन इयॉन में कुछ और नहीं हुआ, बल्कि ये हुआ कि पृथ्वी जानते गैसीय अवस्था में बनी, पृथ्वी, अ, जो है गैसीय अवस्था में रही और गर्म रही, तप्त रही। इस दौर में पृथ्वी गर्म और तप्त रही। इस दौर में पृथ्वी गर्म और तप्त रही, गर्म और तप्त रही। इस दौर में पृथ्वी गर्म रही, उल्का पिंड पृथ्वी पर गुप्त गिरते रहे। इस दौर में मेटेरॉइड, उल्का पिंड पृथ्वी पर गिरते रहे, उल्का पिंड पृथ्वी पर गिरते रहे। ये मैंने बताया था आपको कि इस दौर में पृथ्वी पर उल्का पिंड गिरते रहे। सबको समझ में आ रहा है? लगातार, इसीलिए उष्मा का प्रवाह बना रहा इस दौर में, इस दौर में इसीलिए उष्मा का प्रवाह बना रहा। लेकिन जानते हैं इसी दौर में चंद्रमा बना पृथ्वी से। इसी दौर में देखिए चंद्रमा बना था 4.5 अरब वर्ष पहले, पृथ्वी से निकल करके वर्ष पहले पृथ्वी से चंद्रमा बना, पृथ्वी से चंद्रमा बना, चंद्रमा बना। ये देखिए, और इसी पर जानते हैं इसी दौर की सबसे पुरानी चट्टान कनाडा में पाई जाती है। कनाडा जो है वहां इसी दौर की सबसे पुरानी चट्टान पाई जाती है। मैंने आपको कल बताया भी था कि 4 अरब वर्ष पुरानी चट्टान, इसी दौर की सबसे पुरानी चट्टान कनाडा में पाई जाती। इसी दौर की 4 अरब वर्ष पुरानी चट्टान, 4 अरब वर्ष पुरानी चट्टान कनाडा में पाई जाती है, कनाडा में पाई जाती है। 4 अरब वर्ष पुरानी चट्टान कनाडा में पाई जाती है। तो हेडियन तो आपको मालूम होना चाहिए कि भाई पृथ्वी जैसे बनी थी उसी अवस्था में थी। तो अब देखिए ये पृथ्वी जैसे बनी थी हेडियन एरा में, हेडियन इयॉन में वैसे ही रही। हेडियन इयॉन, हेडियन इयॉन में जैसे बनी थी उसी रूप में रही, 4.6 से लेकर के 3.8 अरब वर्ष पहले। अब इसके बाद जो आया यहीं से निर्माण कार्य जारी हो रहा है। देखिए ये Archaean eon, Archaean eon, Archaean eon 3.8 अरब वर्ष से लेकर के 2.5, इसको समझना थोड़ा सा जरूरी है। इस दौर में, इसी दौर में पृथ्वी ठंडी हुई, इसी दौर में पृथ्वी ठंडा होने लगी, होने लगी और पहला जीव भी इसी दौर में बना, और पहला जीव इसी दौर में बना। लेकिन तब ऑक्सीजन उपस्थित नहीं था, इसीलिए समुद्रों में बना। पहला जीव इसी दौर में बना, लेकिन ऑक्सीजन उपस्थित नहीं था, लेकिन ऑक्सीजन इस दौर में उपस्थित नहीं था, ऑक्सीजन इस दौर में उपस्थित नहीं था, उपस्थित नहीं था, ऑक्सीजन इस दौर में था ही नहीं। बात समझ रहे हैं, इस दौर में ऑक्सीजन नहीं था, लेकिन इसी दौर में सबसे पुरानी रॉक बनी। भारत में बहुत ज्यादा ये रॉक है। नहीं, कनाडा कंट्री का निर्माण पहले नहीं हुआ था, उसका कुछ भाग, पूरा कनाडा नहीं। कनाडा तो बहुत नवीन तक है, जैसे भारत बहुत प्राचीन से बहुत नवीन तक है। नरेश कुमार जी, कनाडा पूरी तरीके से पहले नहीं बना था, उसका कुछ भूभाग पुराना है। अब देखिए, अब ध्यान सुनेंगे, इसी दौर में सबसे ओल्डेस्ट रॉक बनी, इसी दौर में सबसे पुरानी चट्टान भी बनी, ग्रेनाइट और ग्रेनाइट जो इंट्रूसिव इग्नियस रॉक्स है, इसी दौर में, इसी दौर में सबसे पुरानी चट्टान बनी। कैसे बनी वो सब मैं चट्टान पढ़ाते हुए बताऊंगा। चट्टान बनी, ओल्डेस्ट रॉक, ओल्डेस्ट रॉक जो बाद में थोड़ा बदल भी गई। देखिए ये बनी ग्रेनाइट बनी थी और नीस में बदली, तो ग्रेनाइट और नीस एक साथ आप लिख सकते हैं। भारत, प्रायद्वीपीय भारत का एक तिहाई भाग इसी से बना हुआ है। सबसे पुरानी चट्टान इसी दौर में बनी। आप सोच लीजिए भारत कितना पुराना है, क्योंकि भारत इसी पुरानी चट्टान से बना हुआ है। बात समझ रहे हैं? अब देखिए जैसे ये है, नहीं क्रम में लाने के लिए पुरानी बात को भी बताना पड़ता, आप घबराएं नहीं कि पुरानी चीज नहीं रिवाइज कर रहे हैं, ये क्रम में लाने के लिए पुरानी चीज को बताना पड़ता है। हमको आना है इंडियन रॉक्स पे। अब देखिए इसके बाद मैं यहां पे आ जाऊंगा। देखिए ये 16 डिग्री नॉर्थ तक, 16 डिग्री नॉर्थ, ये देखिए पूरा इसका अधिकतर भाग यहां पर ये ग्रेनाइट और नीस से बना हुआ है, ये ग्रेनाइट और प्लस नीस से बना हुआ है। ये आर्कियन क्रम की चट्टानें या अधिकतर चट्टान, ये नहीं कि सारा, आर्कियन क्रम की चट्टान है यहां। इंडियन रॉक्स अभी पूरा समझ में आ जाएगा आपको। यहां आर्कियन क्रम की चट्टान है। आप सोच सकते हैं कितना पुराना भूभाग है ये, कितना पुराना है ये। ये 3.8 अरब वर्ष से लेकर के 2.5 अरब वर्ष वाले बहुत ज्यादा हैं इसमें। देखिए प्रायद्वीपीय भाग का, प्रायद्वीपीय भूभाग का एक तिहाई भाग यही है। प्रायद्वीपीय भारत का, प्रायद्वीपीय भारत का एक तिहाई भाग इसी से बना है, इसी से बना है। ये आप देखेंगे 8 डिग्री 4 मिनट से लेकर के ये 16 डिग्री नॉर्थ तक है। ये आर्कियन क्रम। अब जिसको आप धारवाड़ समझते हैं, अभी पूरा इंडियन पे आ रहे हैं, आप ये मत सोचिएगा कि कल वाली चीजों को ही खाली पढ़ा रहे हैं। नहीं, रॉक्स पर, रॉक्स तो जानते, रॉक्स की का रख, कल वो उसका टॉपिक होगा। रॉक्स जानने से नहीं जान पाएंगे आप, बल्कि इसको जानेंगे तो रॉक्स को और अच्छे से समझ जाएंगे। वो क्रम देखिए, हम लोग तो 16 वर्षों से पढ़ा रहे हैं ना, 400 से अधिक बैच पढ़ा चुके हैं, तो पूरा मालूम है किस तरीके से आपको समझाना है। आप खाली चिंता ना करें, बस केवल थोड़ा सा पेशेंस रखें, सब मालूम हो जाएगा आपको, कोई ऐसी चीज रहेगी नहीं। देखिए ये आर्कियन क्रम की चट्टान यहां पर आई। अब देखिए ये आर्कियन क्रम तो समझ में आएगा, आर्कियन क्रम, ये आर्कियन क्रम की चट्टान है। ये 3.8 अरब वर्ष से लेकर के 2.5 अरब वर्ष तक है, अरब वर्ष तक है ये, ये चट्टान, ठीक है। तो एक वाला पॉइंट, ये पॉइंट आपका क्लियर हो गया। ये भारत की सबसे पुरानी ग्रेनाइट और नीस है। अब धारवाड़ पे आते हैं, ग्रेनाइट और नीस है। अब धारवाड़ की चट्टान 2.5 से लेकर के 2.5 अरब से लेकर के जानते हैं ये लगभग 60 करोड़ वर्ष तक पहले तक थी या 54 करोड़ वर्ष पहले तक थी। तो आप देखिए धारवाड़ देखें, समझ पा रहे हैं? पहले बना लें इसको, फटाफट बना लें ताकि किसी का कुछ छूटे नहीं।
अब देखिए धारवाड़, धारवाड़ चट्टान, धारवाड़ रॉक्स, ये भारत की दूसरी चट्टान है। ये इसका वैसे टाइम देखेंगे 2.5 अरब वर्ष से लेकर के, अरब वर्ष से ये वैसे तो 1.8 अरब वर्ष तक ही मुख्य रूप से है, अरब वर्ष तक, क्योंकि इसी में फिर कड़प्पा इसी से, इसी से उसका अपरदन हुआ और सेडिमेंटेशन हुआ तो कड़प्पा की चट्टान बनी है। ये इस दौर तक है। देखिए इसे धातु वाली चट्टान कहा जाता है, इसे धातु की चट्टान, मेटल रॉक्स कहा जाता है। इसे धातु की चट्टान या मेटल रॉक्स कहा जाता है। अगर आप देखेंगे तो इसमें सारी धातुएं हैं। देखिए जैसे सोना है, देखिए चांदी है, प्लेटिनम है, इनको बुलियन मेटल कहा जाता है। ये बुलियन मेटल है, बुलियन धातु, बुलियन मेटल्स। या इसके अलावा आप देखेंगे बेस मेटल सारे, ऑल बेस मेटल, जैसे देखेंगे आयरन, लोहा, मैग्नीशियम, मैग्नीज, निकिल, कॉपर, एल्युमिनियम, सारी धातु वाली चट्टान। ये बेस मेटल जितने भी हैं, या लेड, लेड भी यहीं का है, बल्कि माइका भी इसी दौर में रहा। ये बेस मेटल है, सभी आधारभूत धातुएं, बेस मेटल, आधारभूत धातुएं, ये सब जानते हैं इसी दौर की बनी हुई है। नहीं कुछ भी नहीं, इस क्लास के बाद आपको नहीं कुछ पढ़ना पड़ेगा इस क्लास के अलावा, क्योंकि एनसीईआरटी तो मैं इसमें ले ही ले रहा हूं, सारी एनसीईआरटी को मैं सोख करके, एब्जॉर्ब करके प्रस्तुत कर रहा हूं। आपको एनसीईआरटी वगैरह कुछ भी नहीं पढ़ना है। अगर इस क्लास को प्रॉपरली आपने किया तो वो जानते हैं आपका फिजिकल ज्योग्राफी में एकदम काम हो जाएगा, कहीं कोई समस्या आएगी ही नहीं।
बात समझ रहे हैं? अच्छा, और इसी काल की जानते हैं अरावली पर्वत श्रेणी भी इसी काल की बनी हुई है। अरावली पर्वत श्रेणी दुनिया की सबसे पुरानी अरावली पर्वत श्रेणी इसी काल की है। अगर भारतीय संदर्भ नहीं तो इसको प्री कैम्ब्रियन बोला जाएगा, अगर इंटरनेशनली बोला जाए तो। धारवाड़ इसी काल की है। अरावली पर्वत श्रेणी दुनिया की सबसे पुरानी पर्वत श्रेणी है जो एग्जिस्टेड है, इसी क्रम की है, इसी धारवाड़ प्रकार की ही है। बात समझ रहे हैं? तो देखिए धारवाड़ चट्टान मतलब धातु की चट्टान, धातु की मेटल रॉक्स है, इसीलिए इसे इकोनॉमिकली, इसीलिए आप जानते हैं इसको क्या कहा जाता है, इसको कहा जाता है कि भाई इकोनॉमिकली मोस्ट इंपॉर्टेंट रॉक्स है, इकोनॉमिकली मोस्ट इंपॉर्टेंट रॉक्स है। भाई सोना चांदी प्लेटिनम ये सब तो महँगा है ही है, सारे बेस मेटल महंगे हैं भाई। ये सारा देखिए सोना चांदी, कोई चीज बताइए इसमें सस्ता हो, प्लेटिनम, लोहा, तांबा, zinc, tin, lead, nickel, cadmium, manganese. अच्छा, इसी में माइका भी, माइका भी, इसके अलावा माइका तो मेटल नहीं है लेकिन माइका भी इसी में पाया जाता है। अभ्रक भी, अभ्रक भी इसी चट्टान में पाया जाता है, इसी चट्टान में पाया जाता है। इसीलिए अरावली क्षेत्र में, इसीलिए राजस्थान में भी अभ्रक बहुत है, जयपुर से लेके उदयपुर तक। इसीलिए जयपुर से लेके उदयपुर तक आप देखेंगे तो इसमें है। माइका तो आप जानते हैं, अभी तो माइका, इसे धारवाड़ की चट्टान को होली वाली चट्टान भी कहा जाता है। धारवाड़ चट्टान में माइका भी है, माइका, अबरक, ये गुलाल, अबीर, होली खेली जाती है। तो होली वाली चट्टान भी है ये, होली की चट्टान भी इसमें पाई जाती है, होली की चट्टान भी इसी में पाई जाती है, होली की चट्टान भी इसी में है। सब लोग समझ पा रहे हैं? सबको समझ आ रहा है? बात समझ रहे हैं? देखिए ये चट्टान कर्नाटक, तमिलनाडु, छोटा नागपुर पठार, कर्नाटक, तमिलनाडु, छोटा नागपुर पठार, छोटा नागपुर पठार का मतलब ये झारखंड है, और मेघालय पठार, मेघालय पूर्व का स्कॉटलैंड कहा जाता है, मेघालय का पठार भी गारो खासी जयंतिया के साथ वाला इसी क्षेत्र का है। तो ये धारवाड़ के बारे में आप जानते रहेंगे। धारवाड़ के बाद, बाद आप देखिए कडप्पा क्रम की चट्टान है, ये देखिए धारवाड़, ये हम लोगों ने इसको भी फिनिश कर लिया। अब कडप्पा की चट्टान, कडप्पा चट्टान, कडप्पा चट्टान धारवाड़ से ही बनी है। धारवाड़, इसका इरोजन देखिए, धारवाड़ चट्टान को ही देखेंगे, अगर धारवाड़ चट्टान का इरोजन होगा और सेडिमेंटेशन होगा इसी पे, तो ये कडप्पा बन जाती है, कडप्पा चट्टान। कडप्पा आप सभी लोग जान रहे होंगे कि आंध्र प्रदेश में है कडप्पा चट्टान। तो कमोबेश जानते हैं जो चीज इसमें है उसमें भी है, लेकिन इसमें, इसमें भी मेटेलिक रॉक पाई जाती है, लेकिन मिलती नहीं है, उसको निकालना बड़ा महंगा है। इसमें भी, इसे भी मेटेलिक, इसे भी, इसमें भी मेटल्स पाए जाते हैं, ये लिख देते हैं, इसमें भी मेटल पाई जाते हैं, लेकिन इकोनॉमिकली जानते हैं फिजिबल नहीं है, लेकिन निकालना महंगा है, निकालना महंगा, बहुत गहराई में है, महंगा है और थोड़ा सा फैले हुए हैं, उनको, उनको रिफाइनिंग करना भी मुश्किल है, लेकिन निकाला इकोनॉमिकली जानते बेहतर नहीं, इसीलिए इसकी चट्टान तो यही सब है। जैसे, अ, सैंड स्टोन है, लाइम स्टोन है, मार्बल है, सैंड स्टोन है, बाल, बालू का पत्थर है, अरे भाई जिससे घर वगैरह बनाते हैं, पत्थर लगाते हैं ना, मार्बल भी इसी में है, मार्बल इसमें भी है और इसके आगे बिंधन क्रम में भी है। संगमरमर यहीं से शुरू हो जाता है, बिंधन वाला संगमरमर और अच्छा है, मार्बल है। इसके अलावा आप जानते हैं लाइम स्टोन भी इसमें है। जो लोग केमिस्ट्री नहीं पढ़े होंगे वो थोड़ा इन शब्दों को कम समझ रहे होंगे, लेकिन समझ जाएंगे, आगे मैं समझाता चलूंगा। चूना पत्थर है, लाइम स्टोन, ये घर बनाने के लिए इन सब का प्रयोग होता है। अर्थात इसमें मेटल भी है और ये भी है, घर बनाने वाले मटेरियल, घर बनाने वाले मटेरियल वाली चट्टान, घर बनाने वाले मटेरियल वाली चट्टान, ये कड़प्पा की चट्टान। नोट कर लें फटाफट। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों को। मनोरमा, आप पहले से ही जानते, दो बजे से पहले से आप लोग तैयार रहा करिए, नोटिफिकेशन नहीं आता उससे पहले ही जानते हैं आप जा करके, आ, जो, अ, Unacademy UPSC Hindi और जो प्लेलिस्ट है वहां से पहले से ही जुड़े रहिए, निश्चित रूप से आपको मिलेगा। अब देखिए इसके बाद कड़प्पा वाली चट्टान के बाद बिंधन क्रम की चट्टान, कड़प्पा वाली चट्टान के बाद देखिए बिंधन क्रम की चट्टानें, ये चट्टानें बिन कड़प्पा हो गया। अब हम लोग देखेंगे बिंधन क्रम की चट्टानें।
विंध्यन क्रम की चट्टानें, ये विंध्यन क्रम की चट्टानें। अब आप ध्यान से सुनेंगे, कडप्पा पर नदी घाटी वाले जो सिल्ट है उनके जमाव से इसका बहुत ज्यादा विकास हुआ। विंध्याचल, मालवास, अच्छा उसका नाम कडप्पा है क्योंकि आप जानते हैं उस आंध्र प्रदेश में कडप्पा क्षेत्र है, इसलिए उस, उसका नाम कडप्पा रखा गया। ये आंध्र प्रदेश में एक जगह है। कडप्पा के बाद कुर, देखिए हैदराबाद है, हैदराबाद के नीचे महबूब नगर, फिर उसके नीचे कुरनूल, फिर उसके नीचे कडप्पा, अनंतपुर, चित्तूर, नेल्लोर, ये सब जानते जगह है। तो आप आ जाते हैं, चूंकि समय कम है इसलिए फोकस्ड बात करेंगे। देखिए ये विंध्यन क्रम की चट्टानें, और विंध्यन क्रम की चट्टानों का नाम इसलिए हुआ क्योंकि विंध्याचल रेंज में ये ज्यादा है, तो विंध्याचल पर्वत श्रेणी के क्षेत्र में, पर्वत श्रेणी के क्षेत्र में है ये। तो एक तो ये हो गया। दूसरा जानते हैं केवल विंध्याचल में ही नहीं सोचे आप इसको, विंध्याचल के अलावा जानते मालवा क्षेत्र में, सोन नदी के क्षेत्र में, मालवा क्षेत्र में, मालवा क्षेत्र में सारा मालवा, तो मालवा वैसे बेसाल्ट का बना हुआ है, वो दक्कन क्रम की चट्टानों से, लेकिन मालवा क्षेत्र में कुछ कुछ क्षेत्र, कुछ क्षेत्र सोन नदी क्षेत्र, इस तरीके के क्षेत्रों में जानते ये चट्टाने हैं, विंध्यन क्रम की चट्टाने। इसमें रेड स्टोन पाया जाता है, सबसे बड़ी विशेषता इसकी है रेड स्टोन, लाल बलुआ पत्थर है, लाल बलुआ पत्थर है, इसी से रेड फोर्ट बना, लाल किला, जामा मस्जिद, सांची का स्तूप, लाल किला, जामा मस्जिद, सांची का स्तूप, सब इसी से बना है। ये रेड स्टोन इसकी बहुत बड़ी बड़ी विशेषता है, रेड स्टोन। अच्छा, इसी में जानते हैं हीरा बहुत मिलता है, जैसे गोलकुंडा का हीरा, पन्ना का हीरा, डायमंड भी इसमें बहुत मिलता है। हीरा जैसे पन्ना, एमपी, गोलकुंडा की।
अब आवाज आ रही है आपको? अब देखिए आपको आवाज आ रही है क्या? आवाज आ रही है क्या? मैं रिवीजन रिवाइज कर दूंगा, एक सेकंड के लिए आवाज गई थी। अब देखिए आवाज आ रही है क्या मेरी? अब आ रही है क्या आवाज? सुनाई दे रही है? Everyone getting me? My check allowed? Thank you, सबको धन्यवाद। अब देखिए जरा ध्यान दें, ये देखिए ये चार प्रकार की चट्टानें, देखिए ये आर्कियन, आर्कियन क्रम की चट्टानें और धारवाड़ चट्टानें क्रम की चट्टानें, और ये ये कडप्पा क्रम की चट्टानें, कडप्पा क्रम की चट्टानें और बिंधन क्रम की चट्टानें चट्टानें। तो देखिए ये तीन चट्टान तो इस दौर की है। देखिए ये आर्कियन, तो ये आर्कियन इयॉन की है, ये आर्कियन इयॉन की है, ये आर्कियन इयॉन की है 3.8 अरब वर्ष से लेकर के 2.5 अरब वर्ष तक है। और ये जो चट्टान आप देख रहे हैं ये फेनरोजोइक इयॉन का है, प्रोट्रोजोइक का है, प्रोटेरोजोइक इयॉन का है।
प्रोट्रोजोइक इयॉन का है। इसका समय है 2.5 अरब वर्ष से लेकर के यहां पर चौवन करोड़ तक। देखिए ये सबको समझ में आ गया। ये जो है ये तो आर्कियन क्रम की है और ये तीनों जानते हैं प्रोट्रोजोइक काल की है। बात सोच रहे हैं, प्रोट्रोजोइक इवॉन की है। अब इसके बाद जितनी चट्टानें हैं उसको जरा देखेंगे, उसको एक क्रम से पहले लिख दें ताकि आपको एक क्रम का आइडिया हो जाए। इसके बाद द्रविडियन क्रम की चट्टानें हैं जो कि भारत में बहुत कम जानते पाई जाती हैं। देखिए इसके बाद द्रविड़ क्रम की चट्टानें जो कि मैंने लिखा नहीं है क्योंकि वो भारत में है नहीं। द्रविड़ क्रम की चट्टानें, ये चट्टानें फिर पाई जाती हैं कैम्ब्रियन से लेकर के, कैम्ब्रियन से लेकर के कार्बोनिफेरस तक, कार्बोनिफेरस। लेकिन ये प्रायद्वीपीय भाग में पाई नहीं जाती, इसलिए इनका क्रम हम लोग नहीं हमारे पास है। इसके बाद फिर गोंडवाना का, गोंडवाना से फिर है गोंडवाना क्रम की चट्टानें, ये कार्बोनिफेरस काल की चट्टानें, ये कार्बोनिफेरस इसी स-, काल की चट्टानें। इसमें कोयला, ये कोयले वाली चट्टान कही जाती है, कोयले की, ये पांचवी, पांचवा चट-, चट्टान है, कोयले, कोयला की चट्टान। भारत में 98% कोयला इसी प्रकार का है, कोयला इसी चट्टान में, इसी चट्टान में है। 98% कोयला जानते इसी चट्टान में है। अगर आप यहां देखेंगे तो आ, दामोदर नदी घाटी, दामोदर नदी घाटी, सोन नदी घाटी, महानदी घाटी, नर्मदा नदी घाटी, ताप्ती नदी घाटी, ताप्ती नदी घाटी, गोदावरी नदी घाटी, कृष्णा नदी घाटी, कृष्णा नदी घाटी, पेंच नदी घाटी, नौ नदियों की घाटी में है ये कान्हन नदी घाटी। ये जो है इतनी नदी घाटियों में ये कोयला है।
नोट कर लें आप। ये गोंडवाना क्रम की चट्टान है, गोंडवाना क्रम की चट्टान। सबको क्लियर है यहां तक? यहां तक क्लियर हो गया आप सभी को? तो देखिए हम लोगों ने यहां तक कर लिया, ध्यान से सुने, अब हम लोगों ने यहां तक कर लिया, अब इसके बाद यहां से कल बढ़ेंगे क्योंकि पूरा नहीं हो पाएगा ये, तो आप कल ही करेंगे। देखिए यहां से अब कल बढ़ेंगे, तो देखिए ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। अब यहां से हम लोग कल करेंगे, ये चार रह गए हैं, और इसके बाद रॉक्स चैप्टर पर आएंगे कल, इसी के बाद रॉक्स चैप्टर को पढ़ेंगे। तो आज यहीं तक, जो लोग जुड़े रहे सबको बहुत बहुत धन्यवाद, सबको मेरा बहुत बहुत नमस्कार। बस एक चीज आपसे कहना चाह रहे हैं कि पुराने वीडियो पर भी आप कमेंट करते रहें। आप लोगों में से काफी लोगों ने कमेंट किया है, कल मैं उनका नाम लूंगा, आज के क्लास में थोड़ा समय नहीं था। काफी लोग जो है मेहनत कर रहे हैं, पुरानी वीडियोस पे कमेंट कर रहे हैं, क्योंकि जब तक आप उस पर कमेंट नहीं करेंगे वो वीडियोज ऊपर नहीं आएंगे, ऊपर नहीं आएंगे तो बहुत सारे बच्चों तक नहीं जा पाएंगे। इसलिए आप थोड़ा सा जानते सहयोग जरूर किया करें। इकोनॉमी की क्लास भी लेंगे, इकोनॉमी की क्लास भी लेंगे, जनरल साइंस की भी क्लास लेंगे, साइंस एंड टेक्नोलॉजी की क्लास लेंगे, आईआर पे भी क्लास लेंगे, इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी पे क्लास लेंगे, बहुत सारी चीजों पे क्लास होगी, आपको घबराना नहीं है। तो जो लोग आज के इस सेशन से जुड़े रहे सबको बहुत बहुत धन्यवाद, सबको मेरा बहुत बहुत नमस्कार। पुनः कल आपसे इसी क्लास में मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।